दोस्तों आप सोका स्वागत है आज हम रुव्यू करेंगे फिल्म बंधे हाथ ये 2016 की तमिल एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म है डिरेक्टेड बाई के विजेंदर तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं फिल्म की कहानी की तो फिल्म की कहानी की शुरुआत में हम पो दिखाया जाता है वर्मन नाम का कैरेक्टर जिसको फांसी होने वाली है जिस पर कुछ मडल्स और एक बलातकर का हिल्जाम है और उसी वज़े से उसको फांसी नहीं चाहता तो इन सारी बातों को जानने के लिए तो आपको ये फिल्म देखनी पड़ी ही और इस तरीकी की टॉपिक पर अल्रेडी बहुत सारी फिल्म है बन चुकी है इसी तरीकी की सेम टॉपिक यानि कि अगर आपने गर्व जो सलमान खान की फिल्म थी अगर आपने वो फिल्म देखी है, तो ये फिल्म में करीबन करीबन कुछ उसी तरह की ही हमको लगती है तो करीब करीब वैसे ही फिल्म है लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि exact same movie ही है, बिल्कुल भी नहीं यहाँ पर आपको थोड़ी सी कुछ अलग चीज़े देखने को मिल जाती है इस फिल्म में, जिसके वज़े से इस फिल्म को देखने का थोड़ा सा मज़ा आ जाता है, तो जैसे कि मैंने आपको बताई कि वर्मन नाम को जो कैरेक्टर है उसको फांसी होने वाली है, जो कि एक तरीके से इस फिल्म का एक लीड कैरेक्टर है, तो उसके साथ ये सारी चीज़े कैसे हुई, कैसे वज़े से हुई वो किस तरीके से फांस गया और उसको फांसी होगी भी या नहीं इन सब को दिखाने के लिए ये फिल्म सीधा प्रेजेंट से पास्ट में चली जाती है उसके बाद हमको सारी चितनी भी घटनाई है वो दिखाये जाती है बताई जाती है कि क्या हुआ था असल में आंगर क्या हवा था उसके साथ जिसवजे से उसको फांसी की सजा होने वाली एसा क्या कर दिया उसने तो उसी को दिखाने के लिए फिल्म प्रिजेंट से सिधा पास्ट में चले जाती है। उसके बद हमको दिरे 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 सारी चीज़े बताई जाती हैं सारी चीज़े दिखाई जाती हैं कि भाई आकर क्या हुआ था एसी क्या क्या वज़े रही थी जिस वज़े से उसको ऐसे कदम उठाने पड़े या फिर सही में उसने किया भी था या नहीं था या फिर उसको इतना कुछ जादा expect मत किजेगा कि कुछ romantic ऐसा वैसा आपको देखने को मिलेगा वैसा तो आपको नहीं मिलता है। इसके अलवा साथी साथ आपको इस film में comedy भी बहुत भर-भर के देखने को मिलती है। इस film में funny scenes, comedy scenes भरे-पड़े हुई हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताए कि इस film को हमारे सामने जिस तरीके से रखा गया है वो presentation ही बहुत ही बढ़िया है। presentation, screenplay इसी के वज़े से ये film बहुत अच्छी लगती है वरना फिल्म की कहानी उतनी कुछ खास लगती नहीं है देखने के समय और जिस तरीके से हमारे सामने सारी चीज़ों को छुपाया गया है और धीरे-धीरे करके एक इक चीज़ को हमारे सामने reveal किया गया है यानि कि छो जो भी चीज़े हैं उनको कब छुपाना है, कब दिखाना है, कब बताना है ये सारी चीज़ों पर बहुत अच्छी तरीके से फिल्म के डिरेक्टर ने ध्यान दिया है और यहां पर धीरे-धीरे-धीरे एक-एक mystery reveal होती चली जाती है जिस वज़े से इस फिल्म को देखने म इसके आलाव फिल्म में जो आपको कॉमेडी देखने को मिलती है, इसे वज़े से ये एक देखने लाइक टाइम पास फिल्म बन जाती है, हाला कि मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप इस फिल्म से बहुत ज़्यादा कुछ एकस्पेक्ट करो कि भई, ऐसा या वैसा आपको इस फिल्म को रेटिंग देने के तो मैं इस फिल्म को रेटिंग दूँगा 4 आप 10 स्टार, बाकि अगर आपनी इस फिल्म को देखा है तो क्या सुचते हैं आप इस फिल्म के बारे में मुझे आप कमेंट में ज़रू बताएगा, वीडियो को लाइक किजिए, अपनी दोस् सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलेगा, तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही मिलता है अगली वीडियो में, फिर किसी ऐसे ही मुई के रिवीव के साथ, जोहार